Hello friends, नमस्ते। Welcome back to my way of living. दोस्तों, आज मैं आपके लिए गोभी की एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसका नाम तो आपने सुना होगा, लेकिन शायद कभी खाया ना हो। वीडियो शुरू करने के पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। टमाटर चार से पाँच, जिसे मैंने बड़े बड़े पीसेज में काट लिया है। एक बड़ा लहसुन, जिसे मैंने छील लिया है। थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च और लौंग मैंने लिया है, जिसमें से आधे मैंने क्रश कर लिया है और आधे मैंने खड़े रख लिए हैं। चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने बड़े बड़े पीसेज में काट लिया है। सात से आठ हरी मिर्च, जिसे मैंने स्प्लिट कर लिया है, आप चाहें तो इसकी जगह लाल मिर्च भी ले सकते हैं। एक बड़ा टुकड़ा grated की हुई Ginger, वन टीस्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून Coriander powder, जिसे मैंने मिक्स कर लिया है। वन टीस्पून हींग, एक बड़ा Cauliflower और पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू, जिसे मैंने अच्छे से पील करके धुल के रख लिया है। Cauliflower को मैंने दो पीसेस में कर लिए हैं, आप चाहें तो सिंगल भी बना सकते हैं। मैंने गैस पे कुकर रख दिया है, इसमें वन टीस्पून Oil डाला है और वन टीस्पून मैंने इसमें हींग डाली है। अब हम इसमें peeled की हुई वेजिटेबल डालेंगे। सब्जियों को हम पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। सब्जी हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है और मैंने इसे एक बोल में निकाल लिया है। कुकर में हम थ्री टेबल स्पून Oil डाल के इसमें खड़े मसाले और क्रश किए मसाले तथा प्याज ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से सौटे करेंगे। अब हम इसमें स्प्लिट की हुई चिली और grated की हुई Ginger ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से चला लेंगे। अब हम इसमें हल्दी और Coriander powder ऐड करेंगे। गैस को हमें लो फ्लेम पे ही रखना है, जिससे कि हमारे मसाले ना जलें। chopped किए हुए Tomato और Garlic ऐड करेंगे।
सारी चीज़ों को अच्छे से चलाएँगे। अब हम इसमें Cauliflower और Potato ऐड करेंगे। दोस्तों, मेरे कैमरे में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, इसलिए मैं Cauliflower और Potato डालते समय वीडियो नहीं शूट कर पाई। सब्ज़ी को हम पाँच मिनट तक भूनेंगे और फिर प्रेशर लगा देंगे और तीन विसिल आने तक हम इसको कुक करेंगे। सब्ज़ी हमारी ठंडी हो गई है, अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। दोस्तों, आप भी ये रेसिपी अपने घर में ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँ। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।